हम थोड़ा ग्लोबल मार्केट्स पर नजर डालकर करते हैं। लंबे समय बाद, काफी दिनों बाद एक ठीक ठाक गिरावट हमने अमेरिकी बाजारों में देखी है। थोड़ी नरमी आज सुबह आपको एशिया के बाजारों से भी आती हुई दिख रही है। संकेत भी थोड़े आपको सुस्त आते हुए दिख रहे हैं। और कल शाम स्पेशली जो अमेरिकी बाजारों में गिरावट था वो साइजेबल गिरावट था। काफी लंबे समय बाद एक ठीक ठाक फॉल आई है, सवा तीन सौ पॉइंट आपके लिए डाउ गिरा है। सामने हमने Nasdaq में एक परसेंट की गिरावट देखी है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि नया हाई बनाकर ये फिसले हैं, तो एक बार के लिए नया हाई फिर भी बना, इंटरडे में एक नया हाई बना, बट उसके बाद एक अच्छी खासी गिरावट आती
लगातार तीन दिन से तो नया हाई बन रहा है। एस एन पी एक पॉइंट से हाई से चुका है, तो यानी कि एज गुड एज लगातार तीन दिन हो सकता है, तीन दिन से ज़्यादा हो, मुझे तीन दिन का याद है कि नए हाइज बने।
है। यस।
थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आई है अमेरिका में, कोई खास बात नहीं है।
हम्म।
ये प्रॉफिट बुकिंग Nasdaq से ट्रिगर हुई है और Nasdaq में क्या कुछ हुआ वो समझना जरूरी था कि आपको ये पता होना चाहिए कि गिर रहे हैं तो क्यों गिर रहे हैं।
हम्म।
फिर उसके बाद आपको डर कितना है, कितना डरना है, कितना नहीं डरना है पता चले। आमतौर पर डरना तब है आपको जब अमेरिकी बाजार अपनी वजह से नहीं किसी और वजह से घटे कि दुनिया भर में क्या चल रहा है, उसकी वजह से घटे या उसकी वजह से बढ़े तो हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
अमेरिकी बाजार अपनी वजह से बढ़े या अपनी वजह से घटे तो हमारे लिए कम इंपॉर्टेंट है। अब कल क्यों घटे वो समझ लीजिए। पहला, Nasdaq में कल अमेरिका ने जो अब उनके यहाँ से ये चिप्स एक्सपोर्ट की जाती है, सेमीकंडक्टर चिप्स वगैरह है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाली, उसके एक्सपोर्ट्स पर कुछ प्रतिबंध लगाया है। अमेरिका को यह डर है कि जो ये चिप्स एक्सपोर्ट्स की जा रही है वो या तो चाइना मिसयूज़ कर रहा है या कुछ उसके जो दुश्मन देश हैं जिन्हें वो खुल के दुश्मन नहीं बोलता लेकिन अंदर अंदर जानता वो दुश्मन है, <laughs> उनके कहीं काम में आते हुए दिख रहे, तो उन्होंने थोड़े रेस्ट्रिक्शंस बढ़ाए हैं इसमें कि आप हर किसी को और अनाप शनाप तरीके से। तो क्या है, Nasdaq में सेमीकंडक्टर वाली कंपनियां काफ़ी है तो थोड़ा उस पर सेंटिमेंट असर आया। दूसरा एक एस एम एल करके सेमीकंडक्टर कंपनी है जिसने नतीजे कमज़ोर पेश किए। ये दो चीज़ें हैं जो हुई है। अब अमेरिका में नतीजों की सीजन की शुरुआत तो हो चुकी है, <coughs> Nasdaq इन्हीं दो कारणों की वजह से घटा है। लेकिन दूसरी तरफ आई है डाउ। डाउ में कहीं कोई समस्या नहीं, नतीजे बहुत तगड़े आते हैं। जैसे कल भी रिकॉर्ड हाई बनाए, कल तीन बड़े बैंक्स के नतीजे आए, गोल्डमैन, सिटी और बैंक ऑफ अमेरिका, तीनों के नंबर्स बहुत मजबूत आए। डाउ में अब तक जितने नंबर्स आए, कल भी हम बात कर रहे थे फॉर्चून 500 में से तीस, एस एन पी 500 में से 30 कंपनियों के नतीजे आए, वो उम्मीद से बेहतर है, उम्मीद के मुताबिक नहीं, उम्मीद के।
करेक्ट।
सो रिजल्ट के लिहाज से कहीं कोई समस्या नहीं है। तो इसका मतलब ये कि जो आखिरी लाइन है ये सबसे बड़ी काम की है, और वो ये कि तीन दिनों तक लगातार हाई बनाकर थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आना स्वाभाविक आएगा ना भाई, कहीं तो प्रॉफिट बुक करेंगे, क्यों नहीं करेंगे। सो I think कोई चिंता वाली बात ऐसी नहीं है। अमेरिका के बाजार हल्की फुल्की प्रॉफिट बुकिंग का शिकार हुए हैं, वो भी डाउ पे। Nasdaq में अपने थोड़े छोटे मोटे कारण थे जिसकी वजह से हल्के गिरे हैं, कोई ऐसी चिंता की बात नहीं है
ठीक है, तो कोई ऐसी बड़ी चिंता की बात नहीं है यहाँ से।
ना।
चलिए।